पुल्वामा के आतंग की हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण न्योचावत किये है दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतियों की सम्वेदनाई उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा है इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर्ग गुजरने की भावनाएं हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षावलों को पूर्ण स्वतंत्रता दे दी गई है पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ति के रंग में रंगे लोग सही जानकारियां भी हमारी एजंसियों तक पहुचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतं की संगढ़नों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्ति कर चुके हैं के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पूरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी साथियों से अनुरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसी और भावपल है पक्ष्म है या भी पक्ष्म है हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर हैं इस हमले का देश एक जुठ होकर के मकामला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं पूरे विश्व में अलग थलग पड़ चुका हमारा पड़ोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रत रहा है उससे भारत में अस्तिर्टा पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहां कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आथिक बहाली के दौर से गुजर रहे हमारे पड़ोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचाकर भारत को बढ़ाल कर सकता है उसके यह मनसूबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ज कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले है वो तबाही देखते चले है और हमने जो रास्ता अखत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है 130 करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजिश ऐसे हर हमले का मुह तोड़ जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती शक्त शब्दों में इस आतंग की हमले की निंदा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोतावादी शक्तियों को एक हो करके आतंगबाद को परात्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक च्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंगबाद कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्तिती और माहोर दुख के साथ आकरों से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश डटकन बुखावला करेगा यह देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दकी लगाता है पहला देश की सुरक्षा